ऐसा कहा जाता है दुनिया में जितने भी सफल आदमी हुए हैं उनके पीछे उनकी बेहतर कम्युनिकेशन स्किल का हाथ रहा है। अगर आप भी अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल करना चाहते हो तो ज़रूरी है आपकी कम्युनिकेशन स्किल दूसरों से बेहतर हो। किसी भी इंसान की कम्युनिकेशन स्किल उसकी पर्सनैलिटी का ही हिस्सा होता है, इसलिए पर्सनैलिटी को इम्प्रूव करने के लिए कम्युनिकेशन स्किल का बेहतर होना बेहद ज़रूरी है। दरअसल कम्युनिकेशन स्किल हमारे बातचीत करने का ही तरीका होता है और बात करना ये तो एक कला है दोस्तों। ज़रूरी नहीं है कि हर किसी को बात करने का सही ढंग या तरीका आता हो। कम्युनिकेशन स्किल को इम्प्रूव करके हम कामयाबी के एक मुकाम तक पहुंच सकते हैं, सफलता हमारी कदम चूमेंगी। आपकी सफलता आपकी बेटर कम्युनिकेशन स्किल पर काफ़ी हद तक निर्भर करती है। तो आइए दोस्तों, आज हम जानेंगे इन सात आसान टिप्स से कि कैसे कम्युनिकेशन स्किल हम लोग हमारे बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। दोस्तों, पहला पॉइंट है बॉडी लैंग्वेज। एक अच्छी कम्युनिकेशन के लिए आपका अपनी बॉडी लैंग्वेज पर कंट्रोल होना बेहद ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि ऐसा कई बार होता है कि लोग बोलते कुछ है और उनकी बॉडी लैंग्वेज कुछ और ही बोलती है। इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि जो आप बोल रहे हो आपकी बॉडी लैंग्वेज भी वही बोले। दूसरा पॉइंट है दोस्तों, सहज बने। हमेशा एक सहज इंसान बनने की कोशिश करें ताकि लोग आपसे आसानी से बात कर सके। इसके अलावा कभी भी अपनी बातों को घुमा फिरा कर या तकिया कलाम लगाकर ना कहे, इससे सामने वाले पर नेगेटिव प्रभाव पड़ता है। तीसरा पॉइंट है सही भाषा का चयन। जब भी आप किसी से बात कर रहे हो उस समय सही शब्दों का चयन करें। कभी भी काम चलाओ या सस्ते शब्दों को अपनी बातों में शामिल ना करें, क्योंकि जब आप अच्छे और इंप्रेसिव शब्दों का चयन करने लगेंगे तब लोग आपकी बातों को ध्यान से सुनने लगेंगे। चौथा पॉइंट है उम्र और प्रोफेशन का ध्यान। हर शख्स से बात करने का अलग तरीका होता है, इसलिए जब भी आप किसी से बात करें तो उसकी उम्र और प्रोफेशन का ध्यान हमें खास तरीके से रखना चाहिए। जब आप अपने से किसी छोटी उम्र के साथ बात कर रहे हो तो उसके साथ बात करने का अलग तरीका होगा, और जब आप ऑफिस में किसी सीनियर के साथ बात कर रहे हो तो, तो उसका तरीका बिल्कुल ही अलग होगा। पांचवा पॉइंट है पॉइंट टू पॉइंट का तरीका अपनाएं। हमेशा अपनी बातों को कहते समय पॉइंट टू पॉइंट का तरीका अपनाएं ताकि सामने वाला आपकी बात आसानी से समझ जाए। बातों में सामने वाले को उलझाने की कोशिश बिल्कुल ना करें। छठा पॉइंट है अच्छा श्रोता बने। दोस्तों, एक अच्छा वक्ता वही बनता है जो अच्छा श्रोता होता है, इसलिए सिर्फ बोले ही नहीं बल्कि सामने वाले की बातों को ध्यान से सुने और उसमें इंटरेस्ट भी ले। सातवां पॉइंट है विश्वास। कभी भी अपनी खुद की बातों को ना काटे। आप जो भी बोल रहे हो उसमें आपका विश्वास होना ज़रूरी है और आपकी बातों से ये विश्वास छलकना भी चाहिए। अगर आपको हमारी द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे और अगर आपको पर्सनालिटी डेवलपमेंट में ज़रा भी इंटरेस्ट हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों।